इस इंसिडेंट को दो साल बीच चुके हैं अपने बेटे रॉबी की मौत से उसकी मौम नीना अभी तक सदमे में हैं नीना एक डॉक्टर है लेकिन रॉबी की मौत की वज़ा से वो खुद डिप्रेशन में है और उसने जॉब भी छोड़ दी है डैन अपनी मौम को रॉबी की टीशिट उतारने को कहता है जो पहन कर सो रही थी नीना और डैन अभी तक रॉबी की वज़ा से सदमे में हैं फिर हमें उनके घर का स्विमिंग कुल दिखाया जाता है जिसमें पानी नहीं है शायद इस वज़ा से क्योंकि रॉबी की मौत पान से देने लगती है मौल में उन्हें पुलिस अधिकारी ल्यूक मिलता है और हाल चाल पूछता है नीना और डैन जब बाहर आकर कार में बैठते हैं रिवर्स करते वक्त राजा उनकी कार से टकरा जाता है डैन राजा को हॉस्पिटल जाने को कहता है राजा के पास दवादा डैन ने बनाए है डैन हाध होने जाता है तब नल का प्रेशर जादा होने के वज़ा से पानी निकलने लगता है नीना रॉबी की फोटो वहां से हटाने के लिए कहती है ताकि पानी की वज़ा से वो खराब ना हो जाए राजा नल ठीक कर देता है फिर नीना उसे अपने ब और वो भी कुट्टों का खाना खा रहा होता है, अंदर आकर डैन अपनी मॉम को रोते हुए सुनता है, वो रॉबी की टीशट पकड़ कर रो रही थी, डैन वहाँ आता है और नीना राजा को उनके साथ रहने के लिए डैन से पूछती है, डैन मना कर देता है क्योंकि राजा उनके लिए अंजान है लेकिन जब डैन सोकर उड़ता है वो देखता है कि राजा उनके घर की मरमत कर रहा है नीना ने राजा को उनके साथ रहने के लिए बुला लिया था डैन अपने पापा को फोन करता है डैन का पापा नीना के साथ नहीं रहता जब वो आते है और राजा की बार में पूछते हैं तो नीना कहती है वो दिन भर अकीले घर में नहीं रह सकती और तुम भी यहां नहीं रहते वो कहता है इन सब में राजा का क्या सीन है वो राजा को उसके काम के पैसे देता है और कहता है आज तुम यहां रुख सकते हो रात में डेन देखता है कि राजा की शाजिश लगने लगती है लेकिन डेन का पापा कहता है वो इस समय राजा को जाने के लिए नहीं कह सकती डेन राजा से पूछता है तुम क्या चाहते हो राजा जवाब देता है कि उसकी मॉम ने उसे रुखने के लिए कहा है डेन कहता है लेकिन तुम मना कर सकते थ तर डैन उसके बैक की तलाशी लेने लगता है तब ही वहाँ उसके पापा आ जाते हैं और उसे डाटते हैं और फिर वो देखते हैं कि राजा नीना के साथ मस्ती कर रहा है स्विमिंग पूल में राजा फिर से पानी भर देता है राजा स्विमिंग पूल में होता है और डैन को भी स्विमिंग करने को कहता है डैन मना कर देता है जिस पर राजा उसे चुड़ाता है नीना राजा से कहती है कि अगर उसने मना कर दिया है तो क्यों पीछे पड़े हो रात में सब डिनर कर रहे होते हैं तब ही वहाँ जॉन नाम का एक लड़का आता है जो नीना का लवर था लेकिन नीना अब उसके साथ कोई रिष्टा नहीं रखना चाती जब डैन और उसके पापा जॉन को वहाँ से जाने के लिए कहते हैं और जब वो अंदर आते हैं तो देखते हैं कि राजा नीना को दिलासा दे रहा है राजा का इस तरह से नीना को छूना डैन और उसके पापा को पसंद नहीं आता कुछ दिनों बाद डैन के पापा चले जाते हैं और राजा और नीना घर पर दारूपी कर सेलिबरेट करते हैं और वो सुई में पूल के पास ही सो जाती है थोड़ी देर बाद वहाँ पर डैन आता है और राजा को अपने साथ चलने को कहता है और फिर वो से खंडर जैसे घर में लेकर आता है उसे खूप मारता है अगले दिन राजा के शरील में बहुत सारी चोटे लगी होती है और नीना उसकी चोटों पर मरम पट्ची कर रही होती है डैन बाहर से उन्हें देख रहा होता है राजा नीना को बताता है कि स्कूल टाइम में उसकी गल्फरेंड थी और एक दिन स्कूल वालों ने उन्हें पकड़ लिया उसकी गल्फरेंड को स्कूल से निकाल दिया उसकी गल्फरेंड दरрыसल एक स्कूल टीचर थी जिसकी उम्र लगभग 51 साल की थी ये सुनकर नीना को बहुत अचीब लगता है कि उसकी गल्फ्रेंड दरह से लिक भुढ़ी ओरत थी तब ही बाहर पुलिस ओफिसर लियूक आ जाता है वो दरह से राजा की कंप्लेट दर्च करने आया था कि राजा के साथ कल रात क्या हुआ था राजा डेन से कहता है कि वो बता देगा कि कल राज डेन ने उसे पीटा था लेकिन जब लियूक उसका बयान दर्च करता है राजा जुड बोलता है कि किसी अंजान लड़के ने उसे पीटा है सुबह लीना राजा और डेन मौल जाते हैं लेकिन तब पीचे से राजा आकर जौन को काफी मारता है और वहां से जाने को कहता है यह देखकर डेन थोड़ा शौकद हो जाता है घर पोज़कर नीना राजा को एक बॉक्सर कुष्ट करती है यह और डेन राजा के कमरे में झ्षाक रहा होता है नीना के जाते ही राजा अपने जीन्स उतार कर उन बॉक्सर्स को पहन लेता है और मास्टर बैटिंग करने लगता है ये सब डैन देख लेता है और डैन को देखते वे राजा देख लेता है डैन चुप जाता है अगले दिन वो तीनों पोर्टिंग करने जाते हैं और राजा नीना को चपू चलाने को कहता है नीना कहती है उसे नहीं आता है राजा कहता है मैं सिखा दूँगा नीना राजा के पास आकर उसकी गोदी में बैठ जाती है और चपू चलाने लगती है ये देखकर डैन को बिल वो सोने जा रहा है और नीना को किस करता है नीना को यह अच्छा नहीं लगता डैन राजा के बारे में च्छान बीन करने लगता है और उसे राजा के बारे में एक न्यूज ऑनलाइन मिलती है कि राजा ने एक औरत का खून किया है जब राजा नहारा होता है डैन राजा का फ देन ट्रेन से एक आदमी के पास जाता है और उसे पता चलता है कि इस आदमी की वाइफ के पीछे राजा पागल था और जब उसकी वाइफ ने राजा से रिष्टा तो ना चाहा तो राजा ने उसे मार दिया लेकिर राजा ने पुलिस को ऐशा शो किया कि उसकी डेथ कार का स अपनी हाथों से नहलाते हैं वापस आकर नियोक के बार में पूछ रहा है हमिती हैना को नियोक को बताते हैं करों के ठीशें लियला है रेकिंगिंते लगे स्धीक्रीच्छ करेंथ रेक्यूर्टी केमरों कि सब्सक्राइब करें दोनों के बीच नजायज रिश्टा था यह देखर डैन को नीना पर काफी गुसा देगी वह सीडी को तोड़ देता है और स्विमिंग पूल के पास आ जाता है जहां नीना लेटी हुई है डैन स्विमिंग पूल में कूच जाता है लेकिन हम उसे वापस निकलते हैं वह नहीं देखते शायद उसे सुसाइट कर लिया था और मुवी यहीं पर खतम हो जाती है सो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट और लाइक चरू कर दीजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखेगा चा चा अटाल एज लगाओा चाओा हुआ यह लियाँ प्रमांट चाहर चाहर आपको यह वीडियो चाहर चाहर उट खुआ फ्टार आपको, और और चाहर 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 खुआ कि अटार शाया है चाहर पूंधर, जवंदे घूद्टा झाल झाल